है गाईज हम लोगों ने कच्छा 6,7 से यह सब पढ़ा है कि A² प्लस 2AB प्लस B² का जो फर्मूला होता है ब्रेकट में A प्लस B का होल स्क्वार होता है A प्लस B का होल स्क्वार होता है आज हम इसका प्रियोग करके आपको दो अंकों वाली संख्याओं का वर्ग करने का तरीका बताते हैं यहाँ पे आप लोगों ने पढ़ा है A प्लस B का होल स्क्वार बराबर होता है A² प्लस 2AB प्लस B² अब मान लेते हैं कि दो संख्या है एक लेते हैं 15 हमको 15 का करना हम वर्ग तो हम इसमें जो है A बराबर 1 B बराबर 5 मान लेते हैं अब यहाँ पे हम करेंगे A का इसक्वार 2AB और B का इसक्वार A की जगा 1 है तो A का इसक्वार करेंगे 2 A into B और B की जगा जब इसका करेंगे तो 1 हो जाएगा अब हमको करना कुछ नहीं है हमको simply यहाँ पे जो B square था जब B square करेंगे तो इसमें जो इकाई कांक होगा उसको यहाँ पे ऐसे उतार लेंगे कितना आया 5 आया अब यहाँ पे जो 2 बचा इसको यहाँ पे add कर लेंगे कितना 10 और 2 यह 12 हुआ फिर इसमें जो हिकाई कांकाया इसको यहाँ पर उताल लेंगे कितना हुआ दो यहाँ पर एक बचा इस एक को यहाँ पर एड़ कर देंगे एक एक दो कितना आया हमको आया 15 का स्क्वायर करेंगे तो 225 होगा चलिए हम दूसरी संख्या लेते हैं चलिए लेते हैं हम 24 क्या लेते हैं 24 तो यहाँ पर A बराबर 2 B बराबर 4 तो फिर लिखते हैं वैसे A का स्क्वाइर 2AB और B का स्क्वाइर A की जगा 2 है तो 2 दूनी 4 हो जाएगा और ये 2 2 दूनी 4, 4 चौक 16 यानि कि 2 गुड़े 2, गुड़े 4 और B के जगा 4 है तो हमको क्या करना सबसे पहले B वाले का जो इकाई गंख है उसको नीचे लिखेंगे 6 यहाँ पर 6 हुआ यहाँ पर 1 बचा अब इस 1 को इसमें जोड़ेंगे तो हो जाएगा यहाँ पर 16, 17 अब 17 का यहाँ पर 1 का अंखम 7 लिखेंगे फिर यहाँ पर 1 बचा एक को ले जाके इसमें जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 1 प्लस 4 कितना 5 तो यहाँ पर जो आएगा 24 का स्क्वायर आएगा वो हो जाएगा 576 कितना 576 चले कोई दूसरी संख्या लेते हैं कोई दूसरी संख्या लेते हैं माल लेते हैं लेते हैं 45 क्या लेते हैं 45 हमको करना है 45 का स्क्वायर तो 45 का स्क्वायर करने के लिए हम पहले लिखेंगे A स्क्वायर 2AB और B का स्क्वायर A स्क्वायर के जगा चार का स्कोयर, दो गुड़े, चार गुड़े, पाँच और बी के जगा, पाँच का स्कोयर, ठीक है? तो यहाँ पर हो जाएगा, पच्चम, पचीस, चार दुनी, आठ आठ पंचे, चालिस, यहाँ पर चार चोक, सोला फिर हम ओही करेंगे, यहाँ पर जो पाँच है, पाँच को हम नीचे उतार देंगे, यहाँ पर कितना बचा दो, इस दो को उठा के यहाँ लिखेंगे, तो हो जाएगा यह 42, 42 में फिर इकाई का हम कि यहाँ पर उतारेंगे, बचा, यहाँ पर आगया दो, यहाँ पर यह जो 20 25 ठीक है अब हम एक दूसरी संख्या बोलते हैं दूसरी संख्या ले लेते हैं 29 29 तो 29 में हम करेंगे A का स्क्वायर 2AB B का स्क्वायर यहाँ पर ध्यान देना इसका जो सीक्वेंस है यह नहीं खराब होना चाहिए ऐसा मत कर देना कि A A2 plus B2 plus 2AB जो इसका एक सिस्टमेटिक फॉर्मूला होता A2 plus 2AB plus B2 ऐसे लिखना है अब यहाँ पर 29 लिया था हमने यह दो दूनी 4 हो जाएगा 9 दूनी 18 अठारा अठारा दूना 36 हो जाएगा और यह नव नवा क्या सी फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे एक लिखेंगे 8 बचा इ कितना हो गया यहाँ पर जो 29 का स्कॉाइर होगा वो हो जाएगा 840 ठीक है ऐसे हम करते हैं 20 का किसका 21 का करते हैं 21 का हम करते हैं 21 का तो यहाँ पर हम का करेंगे? A square 2AB B square ठीक है तो यहाँ पे B का पहले करेंगे 2 दूनी 4 यह 2 एकननम 2 दूनी 4 1 एकननम 1 यहाँ पे चूकी क्या है 1 है आगे कोई संख्या नहीं है तो यहाँ पे 0 जुड़ेगा यह 4 यहाँ पे आगे कोई संख्या नहीं है 69 69 का square करना है इसी विधी से आप लोग जो है करिए और कमेंट करके बताईएगा कि इसका answer कितना आ रहा है ताकि हम यह समझ सकी कि जो हम आपको बता रहे हैं वो चीजें आपको समझ में आ रही है Thank you